मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि छे जन्बडी और साथ जन्बडी का दिन तुलारासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आने वाले दो दिनों के दौरान आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा अगर आप ये जन्ना चाहते हैं तो इस वीडियों को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियों के नीचे हरे हरे महादेब कमेंट कर दें इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले दो दिनों का अनोखा टोटका है जिस टोटके को अगर आप आजमाती हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत ज्यादा बिहतर और सांदार होगा मित्रों आने वाले दो दिनों के दौरान आपकी इक्छा सकती बहुत ज्यादा मजबूत होगी आने वाले शमय के दौरान आपकी इक्छा सकती को बहुत ज्यादा प्रोत साहन मिलेगा क्योंकि इस अबधी के दौरान आप बहुत पेचिदा हालात से बाहर निकलने में होंगे और इस कारण से आपका confidence label बहुत जयादा मजबूत होगा मित्रों इस अबधी के दौरान अगर आप कोई भी महत्वपुर्ण फैसला करते हैं तो फैसला करते समय आपको भाबुक होने से बचना होगा क्योंकि अगर आप भाबनाओं में आकर कोई भी फैसला करते हैं तो यह आपके आने वाले शमय के लिए बहुत जयादा खराब होगा भाबनात्मक तौर पे फैसला करने के कारण आने वाले शमय के दौरान पड़ेशानी का समना आपको बहुत जयादा करना होगा मित्रों आप में से जो भी जातक के जो भी दरसक के आने वाले शमय के दौरान अपना जमीन बेचना चाहते हैं तो इस अबधी के दौरान आपको कोई अच्छा खरीदार मिलेगा जिस खडीदार को अगर आप जमीन बेचते हैं तो आपको धन का लाभ बहुत जयादा होगा मित्रों इन दो दिनों के दौरान आपके रिस्तिदारों से आपको कोई तुफ़ा मिलेगा लेकिन आपके संबंधी भी इस गिफ्ट के बदले में आपसे गिफ्ट की उमीद करते होंगे तो आप उन्हें भी गिफ्ट दें ताकि आपका संबंध आपका रिलेशन बहुत जयादा मजबूत हो सके मित्रों इस अबधी के दौरान आपकी सुहरत आपकी इज्यत बहुत जयादा बढ़ने वाली है बढ़ते सुहरत के कारण इस अबधी के दौरान आप दूसरे लिंग के लोगों को अपनी तरफ आकरसित करने में बहुत जयादा कामया भी हासिल करने वाले हैं तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले दो दिनों के दौरान किस टोटके को आज माने के बाद आपका समय बिहतर और शांदार होगा मित्रों इन दो दिनों के दौरान अपने समय को बिहतर और शांदार बनाने के लिए आपको लाल गाई को भोजन कराना होगा अगर आप ऐसा करते हैं इस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत ज्यादा बिहतर और सांदार होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें ताकि बांकी लोग भी इस वीडियो को देखें और अपने आने वाले शमय को बिहतर और सांदार बना सकें धन्यवाद